chattisgarh में लगातार हो रही चाकूबाजी की घटना को लेकर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष दीपक बैज ने कहा कि सरकार को आम आदमी और निर्दोष अपराधी नजर आते हैं। सरकार उनको प्रताड़ित करती है, थाने में मार मार कर हत्या कर दी जाती है, निर्दोष लोगों की गिरफ्तारी की जा रही है। अपराधी खुलेआम हथियार लेकर शहरों में, राजधानी में, जिला मुख्यालयों में खुलेआम घूम रहे हैं, लेकिन सरकार का इस पर नियंत्रण नहीं है। इससे यही लगता है कि अपराधियों को भाजपा का संरक्षण है। उन्होंने आगे ये भी कहा कि कवर्धा लोहारीडीह की घटना में गृह मंत्री की लापरवाही और पुलिस की बर्बरता ने पूरी मानवता को शर्मसार किया है। कांग्रेस पार्टी पीड़ित परिवारों के साथ पूरी मजबूती से खड़ी है और हम उन्हें न्याय दिलवा कर रहेंगे।
इस सरकार में आम आदमी और निर्दोष सरकार को अपराधी नजर आते हैं और सरकार उनको प्रताड़ित करता है, थाने में मार मार कर हत्या कर दी जाती है और निर्दोष लोगों को गिरफ्तारी की जाती है। लेकिन अपराधी खुलेआम हथियार लेकर शहरों में, राजधानी में, जिला मुख्यालयों में घूम रहे हैं, लेकिन सरकार का इस पे कोई भी नियंत्रण नहीं है। कहीं न कहीं सीधा सीधा इसका उदाहरण है कि chattisgarh के पूरे अपराधी बीजेपी के संरक्षण में, सरकार के संरक्षण में, इसलिए उनका मनोबल बढ़ा हुआ है और कहीं ना कहीं इसके लिए सरकार जिम्मेदार है। ये घटना इतना बर्बरता है, मानवीयता को शर्मसार करने वाली घटना है और दिल दहला देने वाली घटना है। उस माँ की आप चीख और पुकार सुनेंगे, मैं समझता हूँ किसी की भी कलेजा फट जाएगी। इसलिए सिर्फ उस परिवार की न्याय के लिए कांग्रेस पार्टी पूरी तरह से खड़ी है और मैं समझता हूँ कहीं ना कहीं इस घटना को अंजाम देने के लिए गृह मंत्री स्वयं खड़े होकर इस घटना को अंजाम दिए हैं और सरकार पूरी तरह से इसमें शामिल है। इसलिए उस परिवार को न्याय दिलाने के लिए कांग्रेस हर स्तर पर लड़ाई लड़ने के लिए तैयार है और लड़ाई लड़ेगी और लड़ भी रही है।